हाय फ्रेंड्स, takshu ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं हूँ बबीता और आज हम बनाने वाले हैं सूजी का उपमा। एकदम जैसा नाश्ता सेंटर में मिलता है वही टेस्ट। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने एक कप सूजी ले ली है। हमने गैस पे कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हम तेल डालेंगे। हमें थोड़ा सा ही तेल डालना है। ये रिफाइंड ऑयल है। इसमें हम एक कप सूजी डालेंगे। इसको हमको अच्छे से भूंजना है। हमें सूजी का कलर थोड़ा भी चेंज नहीं होने देना है। हल्के से ही भूंजना है हमको। ये दो मिनट में भूंज के रेडी हो जाएगा। अगर आपका सूजी ज़्यादा है तो आपको टाइम ज़्यादा भी लग सकता है। अब देखिए, मैं इसमें पतीला रख रही हूँ। हमको इसमें पानी गर्म करना है। सूजी के तीन हिस्सा हमें पानी लेना है। मतलब सूजी हमने एक कप ली थी तो हमें तीन कप पानी लेना है। तीन कप पानी हमें उबालना है इसमें। तो मैंने तीन कप पानी ले लिया है, उबालने रख दिया है। अभी हमने जो सूजी भूंज के रखी थी, हम उसको अब निकाल लेंगे प्लेट में। सूजी को निकाल रहे हैं, अच्छे से निकाल लेंगे पूरा। और आप चाहे तो इसी कढ़ाई में बना सकते हैं। कड़ी, कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाल के हम धो लेंगे पहले इसको। चाहे तो आप दूसरे बर्तन में भी बना सकते हैं। अभी हमने कढ़ाई गैस पे रख दी है। अब इसमें वापस में फिर से तेल डालूँगी। रिफाइंड ऑयल ही डाल रही हूँ। आप घी में भी बना सकते हैं, घी में भी बहुत अच्छा बनता है। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, इसमें मैं सरसों दाना डाल रही हूँ। आधा चम्मच ली हूँ सरसों दाना। सरसों दाना जैसा ही हमारा तड़कने लग जाएगा, हम उसमें एक चम्मच उड़द दाल डाल देंगे। उसके बाद मैंने चना दाल भी डाल दी है इसमें। और हमको गैस एकदम स्लो रखना है। इसमें मैंने दो हरी मिर्च डाल दी है और इसको हम हल्का हल्का सा ही भूंजना है हमको अच्छे से गैस स्लो रख के, एकदम मीडियम आंच पे। अब इसमें देखो कद्दूकस किया हुआ मैं अदरक डाल रही हूँ, उसको भी हम अच्छे से घुमा लेंगे। और इसमें मैं थोड़ी सी हरी धनिया डाल रही हूँ। हरी धनिया हमको डालना ही इसी समय, तभी हमारे उपमे में पूरा हरा हरा कलर रहेगा धनिया का। कड़ी पत्ता भी डाल दी हूँ और प्याज भी डाल दी हूँ मैं यहाँ पे। प्याज को भी हमको अच्छे से भूनना है। प्याज का भी कलर हमको चेंज नहीं करना है। देखिए जो मैंने गर्म पानी करके रखा था उबला हुआ, वो पानी अब मैं इसमें पूरा डाल दूँगी। देखिए पानी हमारा एकदम गर्म उबला हुआ था, तो देखिए और देखिए गर्म पानी में आप कोई भी चीज़ बनाओगे ना तो बहुत टेस्टी बनती है। अब देखिए जो सूजी हमने भूंज के रखी थी वो सूजी सूजी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और ऐसे ही हम चम्मच से घुमाते रहेंगे। घुमाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो गुठलियाँ बन जाएगी इसमें, गुठलियाँ नहीं बननी चाहिए एक भी। ऐसे ही हमको धीरे धीरे से घुमाना है थोड़ा थोड़ा ही डालना है। देखिए मैंने पूरा डाल दिया है और इसका कलर देखिए, जो हमने हरी धनिया डाली थी उसका कलर एकदम ग्रीन ग्रीन है अभी भी। नहीं तो बहुत बार हम किसी भी चीज़ में धनिया डालते हैं और पकाते हैं तो कलर चेंज हो जाता है। लेकिन हम तेल में ही अगर धनिया डाल देंगे ना तो हमारे धनिया का कभी भी चेंज नहीं होगा कलर। हमेशा ये बात याद रखना आप, कोई भी चीज़ बनाओगे अगर आपको धनिया एकदम रखनी है हरी तो आपको तेल में डालना ही चाहिए। इसके बाद हमने इसमें एक चम्मच नमक भी डाल दिया है और उसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। वैसे तो नमक हमने पानी में ही डालना चाहिए था उबलते, लेकिन मैं भूल गई थी। लेकिन आप पानी में डालें नमक। अब इसको हम ढक देंगे। इसको थोड़े देर ही ढकना है हमको। देखिए, अब हम खोल के देखेंगे। देखिए, सूजी में का पूरा पानी कैसे कम हो गया है। सूजी पूरा पानी सोख लिया है। इसी तरह करना है। अब इसको देखो, हम ऐसे घुमा लेंगे। देखिए, कितने अच्छे से नरम नरम बना, इतना नरम बनता है ये उपमा के, बहुत अच्छा। और टेस्ट तो एकदम, इसमें हम चीनी डालेंगे तीन चम्मच। तीन चम्मच हमें चीनी डाल देना है और इस पर हमने को ढक देना है। चीनी डाल के हमको इसको घुमाना नहीं है, ऐसे ही ढकना है। देखिए चीनी अपना पानी छोड़ देगा तो देखिए पूरा कैसा शाइन आ जाता है उसमें। उपमे में देखिए कैसा शाइन आया है। चीनी डालने के बाद अब इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। चीनी भी डालना बहुत ज़रूरी है। इसमें एकदम उपमे का टेस्ट बहुत अच्छे से आ जाता है। इसको भी हम अच्छे से घुमा लेंगे अभी। देखिए हमारा उपमा बन गया है अच्छे से। इसमें थोड़ी सी हरी धनिया और डाल देंगे हम और इसको भी अच्छे से मिला लेंगे। ये बहुत टेस्टी लगता है। आप ज़रूर एक बार ट्राई करिए और फिर बाद में मुझे कमेंट करके बताइए। देखिए हमारा उपमा रेडी है। अभी हमने कढ़ाई रख दी है छोटी वाली, उसमें तेल डाल दिया है और उसमें मैं फली दाना डालूँगी। हमको फली दाना इसमें हल्का हल्का सा फ्राई करना है। देखिए फली दाना भी चटकने लगेगा हमारा, तब तक हमको इसको घुमाते ही रहना है, नहीं तो ये जल जाएगा, इसीलिए इसको घुमाते ही रहना है हमको। और जैसे ये भी वैसे ही चटकने लग जाएगा तो हम इसको निकाल लेंगे कटोरी में अलग से। हमको ये ऊपर से, उपमे के ऊपर से खाना है डाल के, ऐसे नहीं डालना है उपमा में, नहीं तो ये पूरा नरम हो जाता है और अच्छा नहीं लगता है नरम होने के बाद। फ्राई किया हुआ ही दाना बहुत अच्छा लगता है उसमें। देखिए हमने पूरा फली दाना निकाल लिया है।
अब इसमें मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ। ये उपमे के साथ खाने के लिए फ्राई कर रही हूँ। अगर आप भी खाना चाहते हैं तो आप भी फ्राई करिए। मैंने दो ही हरी मिर्च डाली थी उपमे में, क्योंकि मेरी बेटी तीखा नहीं खाती है। देखिए अभी मैं इसमें पापड़ तल रही हूँ। ये साबूदाना वाला पापड़ है, रेनबो कलर का है, एकदम कलरफुल। इसकी रेसिपी मैंने पहले ही अपलोड करी है, आप ज़रूर देखिए उसकी रेसिपी भी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इसकी रेसिपी दे दे रही हूँ, जिसको भी देखना है वो देख सकता है। और आप भी इस तरीके से रंग बिरंगे पापड़ बना सकते हैं, एकदम मार्केट जैसे। और आप सब पापड़ के कलर देखिए, अलग-अलग तरह के कलर है, हर पापड़ का कलर आपको अलग दिखेगा। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं तलने के बाद और कितना बड़ा बन रहा है। और टेस्ट भी एकदम बहुत अच्छा है इस पापड़ का। आप व्रत के लिए भी बना सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। देखिए ब्लू कलर का भी पापड़ कितना अच्छा लग रहा है, पिंक और वाइट कलर। ये पापड़ भी बहुत अच्छा लग रहा है, इसे भी हम निकाल लेंगे। देखिए मैं एक एक करके सब पापड़ तल रही हूँ तेल में। आप भी इसी तरह पापड़ बनाइए और नाश्ते के साथ खाया करें, एंजॉय किया करिए। बच्चे लोगों को भी बहुत पसंद आएंगे ये पापड़। आप ज़रूर ट्राई करिए इसकी रेसिपी। ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट करें कि कैसी बनी है करके। हमारा एकदम रेडी हो गया है नाश्ता। देखिए अब मैं प्लेट में डाल के आपको दिखाऊंगी। वीडियो स्किप ना करें, पूरा देखें। मैं इसमें मिर्ची में थोड़ा काला नमक डाल दी हूँ। आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा, आप बीच में बंद कर दोगे वीडियो तो। अब मैं उपमा भी डाल रही हूँ, उपमा में और कुछ भी डालूंगी खाने के लिए, जिससे हमारे उपमे का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसीलिए आपको वीडियो पूरा देखना है। देखिए मैंने उपमा प्लेट में निकाला है। अब इसमें मैं बारीक सेव डाल रही हूँ। येलो कलर की जो सेव पूरी वाली रहती है ना, वो वाली सेव है। देखिए सेव भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें डालना, सेव से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। देखिए इस पे से मैं फली दाना डाल रही हूँ। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और इसमें अब मैं हरी मिर्च भी डाल रही हूँ। हमारा नाश्ता खाने के लिए एकदम रेडी है। अगर आप मिर्ची ना खाते हो तो आप ना तलें। इस पर थोड़ी सी हरी धनिया भी डाल रही हूँ। देखिए साबूदाना वाला पापड़ जो हमने फ्राई किया था उसका कलर देखिए कितना लाजवाब दिख रहा है। जितना लाजवाब ये दिख रहा है उतना टेस्ट भी इसका लाजवाब है, पापड़ का भी और उपमे का भी। देखिए हमारा नाश्ता एकदम रेडी हो गया है। कितना अच्छा हमारा बना है नाश्ता। देखिए।
पूरा जूम करके दिखा रही हूँ मैं आपको। देखिए इसका कलर देखिए। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू. बाय.